हेलो श्रुडेंट दिस इन मुद्र अज हम लोग डिए बी क्लास एट सब्जेक्ट साइंस का चाप्टर नुमर फॉर मेटाई स्वरी फोर्स एंद प्रेशर का हम लोग कुशन अंसर करने वाला जिसमें से फर्स्ट में हमारा फिल इन द ब्लैंक को हम लोग देखेंगे फर्स्ट में मेरा क्या है? फोर आफ फोर्स कम इंट द प्ली था तू तो गंसर और वोर्डीज मस्ट क्या होगा? तो होना चाहिए इंट्रैक्ट क्या होगा इस कंसर? इंट्रैक्ट विथ एच अदर second number to draw the water from a whale we have to तो हम लोग क्या करने pull the rope हो जागा तो इसे में हमारो हो जागा pull pull the rope third number है an unbalanced an unbalanced force acting on the moving object में change तो unbalanced force लगता तो क्या change दा सकता है तो a speed मिला सकता है और direction मिला सकता है sorry a speed and direction में four number है in the game of the cricket the bell fall तो इसमें simple बात है कि आपका contact force हो जागा है ना five number है कि force responsible for the raging our body hair तो जिसे कि आप लोग synthetic कपड़ पहेंते हो तो क्या होता है कभी-कभी आपका hair है और मतलब की राज हो जाते हैं तो किसके करणत है तो electrostatic force के करण क्या होगा electrostatic force six number में क्या है the atmospheric pressure fill in the blanks we move towards the high altitude तो जैसे जैसे हम लोग पर जाएंगे तो क्या होगा atmospheric pressure क्या होगा decrease होते जाएंग डिक्रीज होगा अब हमार भी है true false true false first क्या है the effect of force may change by changing the direction of applied force force तो यह आपका true होगा क्योंकि हम लोग applied force का direction को change कर सकते हैं तो इसको change करते हैं यह true हो जाएगा second number में है हमारा force has to be specified both term of magnitude and direction तो यह भी true हो जाएगा हमारा है ना यह भी true हो जाएगा second में third में है friction force is example of non contact force नहीं friction force contact force यह आपका हो जाएगा false आपका four number में है gas filled balloon move up तो मतलब balloon move up कर जाता है क्यों क्योंकि हमारा gravity force से उस पर में ज्यादा force लगता अप वाड़ तो यह हमारा हो जाएगा false हो जाएगा five number of we can reduce the pressure of the given force by increasing the area over which the force at contact तो आपका truth हो जाएगा ठीक है आपका pressure reduce हो क्यों होगा जब हमारा area of the contact बढ़ जाएगा ठीक है तो आपका हो जाएगा यह true हो जाएगा ठीक है और six number में inside the bottle filled with the water the pressure is listed at the bottom तो यह false हो जाएगा सी में देखेंगे tick the correct option जिसमें है क्या when two forces applied on the object are equal opposite then these are तो यह क्या होता है do not move the object जब equal or opposite लगेगा तो move object to move नहीं करेगा but उसका क्या हो सकता है shape को change कर सकता है इसमें second number है the following are the name of the some of the will not force तो आपका क्या हो जाएगा इसमें हो जाएगा आपका बी एंडी बी और डी मस्कूलर फोर्स और फ्रिक्शन फोर्स जब दोनों क्या है contact फोर्स है थर्ड नमर में है रोहनीज पुसिंग बॉक्स टू आपक्स तो उसको help करने के लिए आपका इसमें थर्ड नमर में जाएगा पुषिंग बॉस इन दा वेश्ट डारेक्शन तो इसमें हे वलबाव से बुसंग देर्ड इसमें करेगा दोणों की Credit पर हमार वहां करहांट फोगा तो आपका प्रेसर सबसे जश्य ज़्यादा होगा जब्कि प्रेशर अब के मिडिल कोगा है सबसे कम प्रेशर होगा हो एक होगए फॉर्ण तिन कर्षेस क्वाइब क्या है कि प्रेश्टjem कर्भा में पर और कंटेक्ट सबसे कम होगा फाइप नमबर क्या है यह नंबर सbit कि एक यह पिलू अप जैसे सब को पींड़ा करते हो तो फेज जासे उसको हटा और तो क्या हो गया यह वाटर्राइज की करता है तो वाटरराइज सि Deal करता इसलिए हिसली हो जाता है क्योंकि टॉ findet के स्थेरिक अचरों व्लॉआकरी के उड़क है जो कि लेंध है हैं अट्रेट सेंटीमिटर ब्रेत हैं अब का 50 cm और height है आपका 20 cm तो कहा जा रहा है कि pressure कब ज़्यादा होगा तो simple बात है कि pressure आपका तब ज़्यादा होगा जब हमारा area कम होगा तो area कम हमारा कम होगा जब हमारा breath और height मिलेंगे तो यह आपका इसमें हो जाएगा आपका third number maximum when the breath and height side are उसका base बनेगा तो यह हमारा था टिक दा करेक्ट आप्शन अब्रीप में first question है उसमें दिया होगा the situation identify the agent agent को बताना जिसे कि first में है यह में है squeezing the piece of the lemon तो हमारा कौन सा force object करेक एजेंट है finger second person diving तो परसन जो diving करता है उसके लिए legs and hand होता है हमारा agent के तो पर सी में है लेवर जो है loaded card को क्या करता है पुश करता है दका मरता तो किस से with the hand ठीक है और car a car coming to the rest तो car coming करता है rest में तो इसमें क्या friction force एग्याटर भर क्या तो अर्थ के द्वारा ठीक है plus e number में athlete matching तो athlete को जो है तो earth है उस पर push करेगा athlete को ठीक है second में है object experience or non zero force non zero force force करता है तो आपका एक state line में constant speed के साथ नहीं जा सकता ठीक है तो हो ही नहीं सकता है cannot move with a constant speed ठीक है third number है हम लोग balance and unbalance force किसको कहते है तो balance force क्या होगा when two equal and opposite forces acting on our body तो हमारा क्या होगा वो हमारा balance force कर लाता है unbalance क्याते है two forces acting on anybody of equal and unequal magnitude के लगने चाहिए contact force के क्याते है any force just contact force with result कम होता है जो direct physical contact के कारण जो होता है उसको हम लोग कहते है contact force और friction force और muscular force का example हो गया जैकि non contact force कौन सा हो गया non contact force में जो direct physical contact में touching में नहीं आएगा direct interact नहीं होगा उसको हम लोग क्याता है non contact force या physical contact with each other ठीक है तो direct नहीं होता है जैसे कि हमरा gravitational force magnetic force और non contact में को यह direct physical touch में नहीं आता फोर नमबर है कि अगर एक हम लोग ball को upward throw करते हैं तो उसका speed क्या होगा हमारा decrease करेगा क्यों decrease करेगा इसलिए करेगा क्योंकि हमारा object का जो velocity upward है जबकि हमारा force लग रहा है gravity support वो against में लग रहा speed के against में 5 नमबर क्या है कि name the force which is responsible for the downward motion of the parachute ठीक है तो downward motion के लिए जो responsible force है यह है वो कौन से होता है वो हमारा gravitational force होता है जो कि आपका downward लगता है ठीक है और यह non contact force है और second में था कि बीना parachute का तो बीना parachute का non-informal speed होगा ठीक है uniform नहीं non-informal speed होगा क्योंकि acceleration लगे है और यह भी acceleration due to gravity का है अब इसको जो हम first question हो इसको हम लोग देखेंगे six में जिसमें कहा रहा है कि pressure पर क्या effect पढ़ाएगा अगर area को हम लोग double कर देते हैं और thrust को constant रखते तो सबसे पहले हम जानते हैं कि pressure बरावा क्या होता है तो pressure equal to होता है क्या होता है thrust thrust को t divided by area ठीक है area होता है तो हम लोग चुकी कह रहा है कि अगर हम लोग area को double करते हैं तो thrust पर क्या होता है तो हम लोग जो नया pressure इसको हम लोग p1 मानेते हैं equal to क्या बोल रहा है area को double करते है यानि कि t cut t हमारा रह जाएगा divided by हमारा a क्या हो जाएगा to a ठीक है to a हमारा हो जाएगा अब हम लोग क्या गरते है यानि की इसको हम लोग जिएद करेंगे तो भी फव Jim सब्सक्राइब करएं जो हो जाएगा हमारा क्या ओं ही टो ट्रीक!!! हमारे जो है ट्री वादिद बादट वै ए ती डिवायड़ वय हो जाएगा ठीकए यानि कि जो हमारा पीवन जो हो जाएगा ओरिजिनल वाला का तो इसको टीवाइए एक हम लोग भी मानें तो क्या हो जाएगा विजिए हो जाएगा अगर हमनों की एरिया को डबेल करते हैं तो जो प्रेशर है उसका मेरा हाफ हो जाएगा अब हम लोग करते हैं कि अगर थ्रस्ट को डबल करते हैं तो हमारा क्या होगा तो थ्रस्ट को डबल करने से हमारा फिर हम लोग इसको पि-टू हम लोग मान लेते हैं तहरा तो दंगल कर देंगे गांनी कि टूटी घृपा ड़ने कि लिखें धे लिकड़ी रटक यह हो जाएगए और इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं टू इंचू टी डिभारडड़़ा येशे लिख सकते हैं जो ऐसे लिख दी तो हमोग P2 को हमोग क्या मान सकते हैं P2 को हमोग अश्यार लिख सकते हैं 2 into T 1. यानी कि अगर हम अगर त्रॉस्ट टॉबल हो जाएगा तो क्रेसर हमारा जो अमर्ग क्रेसर उसकर एंगोबल हो जाएगा ए दो कोशन था को देखना को需 करें किके सेवं या कई दहाीर रहा है कि हमारा क्रेश्व क्या खोगा है अगर हरे स shimmer फोहीं क्या यहां नंटीमेटर को bitarm रचल्टोुथ जानते हैं में100 लेक्स खेंगा सकते हैं 1 मिटर दिख सकते हैं ट्钵 और 200 cm को हम लोग, इसको हम लोग माल लेंगे, 2, 2 meter, meter si में हम लोग लेंगे, ठेक, तो हम लोग जानते हैं कि pressure, pressure दिखे, simple, अगर 200 cm में के अंदर में रहेगा, पानी के अंदर में तो आपको जाद प्रेसर लगेगा, डबल लगेगा, लेकिन हम लोग कैसे इसको लिखते हैं, इसको हम लोग जानते हैं, ऐसे यहां से pressure, pressure बरावर होता है, rho g into h, यह रो क्या होता है, density of water, जो कि हम लोग 1 लेते हैं, g को 9.8 लेंगे, h को लेंगे 1 meter, एक बार 1 meter और 2 meter, तो हम लोग के अगर हम पर हम लोग बैठाएंगे, तो calculate करेंगे, 1 into 9.8 into h के जागा, हम लोग 1 meter ल 8 newton meter square, यह 9.8 newton meter square हो जागा, यह हमारा pressure हो जागा, ठीक है, अब यह हमारा pressure होगा, अगर हमारा 200 meter पर ले लेंगे, 200 meter पर हम लोग जब लेंगे, तो हमारा जो pressure हो जागा, 200 meter पर वो हो जागा, क्या, rho के जागा हम तो 1 हो जागा, into g के जागा, 9.8 हो जागा, into h के जागा हम हम लोग ले लेंगे टू को तो यह हो जाएगा हमारा 19.6 Nm2 तो यह हमारा दो अलग-अलग प्रेशर हुगा ठीक है क्वेशन देखेंगे जो यह नमबर का है फर्स्ट में डिफाइन दो फोर्स तो क्या है इट इस नेसरी नहीं है नोट नेसेसरी फोर्दा एक्टिंग करेगा और यह नेसेसरी नहीं है क्यों क्योंकि हम लोग जान देखनर है फोर्ड़ दो तरह होता है एक होता है क्वंटेक्ट फोर्स नौन कॉणिक फोर्स नौन कटन फोगी जैसे कि ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया और आपका मेगनेटिक फोर्स हो गया तो इसमें आपको contact होने की कोई जरूरत नहीं है तो यह सब कोई जरूरत नहीं है सकेंड नमबर है मतलब बावड़ी का अबजेक्ट को हम लोग एक हम लोग एक सकते हैं और फ्र से जाग सकता है और फोर्ट धा नमबर है तो कियो हम जानते है जो होता है दो होता है अब नॉर्मल सो में जाओगे तो धस जाओगे तो सके लिए क्या किया जाता है उसको एरिया आफ कंटक्ड बढ़ा जाता है ताकि प्रेशर कम हो आप आप वीजली चल सके थो फोटर प्ले से लाज्ज राउंड आप दहां आप देखें होंगे गौंधिया आथ में जो है मात्य पर लगता तो इस फोग बड़ा सा कप्रा लागता उससे क्या होता है प्रेशर कम लगता वो इजिली लेग पाता है फिर क्या बलता है सार्फ नइफ है वो वह जी टेब कि इस तो होता है तो रूक में कट इनच्वाइब को क्या कि आजया राला उटा यदि इसकतीर क्ला लोग को लेगने में मतलब लगने में ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी है व। बंहरows टीडिये टू dem है तो इसमें हमारा मतलब की इजली हमारा मतलब फूर जाता है ठीक है सिक्स नमबर है मॉन्टी नेड में सफर फ्रॉम नोज ब्लीडिंग क्यों होता है क्यों हम जानते है आज वी गो हम जैसे जैसे उपर जाते हैं तो हमारा क्या होता है एयर प्रेशर कम होता है तो एयर प्र प्रेशर प्रेशल लोह की कारद जनली नमबर में एरोप्लेद्स केव क्यों जाता इसलिए क्योंकि एक हाईयर आल्टुटूड जा डही क्यों क्योंकि फॉसकर है आपका क्वेशन नुम्र फूर है कि टू रोड़ा ए और बी अप दे सेम विट एंड एक्वल लेंद्ध हाविंग दिफ्रेंट थिकनेश एब वाइफ वाल दा प्लेंग विद देम ऑन दे पीच हैल देम भर्टिकली मतलब इसमें है तो कह रहा है कि इसमें तो फिकर नहीं लेकिन आ रोड़ ए इस दा इसो इन रोड़ भी लेस प्रेसर एक्ट ऑन दा ग्राउंड ठीक है क्योंकि हमारा बी का ज्यादा एरिया है जबकि एक का कम इसलिए भी आपका जो है कम सिंग करेगा जबकि ए ज्यादा धसेगा ठीक है तो एक कोशन नंबर फॉल अब फाइब कोशन नंबर है थ्री होल थ्री होल से ए बी एंसी मैड इन दे इंप्टे ठीक है तो इसमें कहा जा रहा है कि क्या होगा अगर उसको हम रोड़ टैप को हटा देंगे तो क्या होगा तो वेंट टैपार रिमूब अब्जर्व दा स्टीम ओव दा वाटर कमिंग फ्रॉम दर लोवर होल ट्रेवल दा जिससे कि सबसे जो नीचे में जो होल है उसका सबसे जो आपका नीचे में जो आपका होल है वो सबसे दूर जाएगा जबकि हमारे जो सबसे उपर का जो होल है जैसे कि A, B, N, C है ठीक है तो सबसे नीचे में आप फिकर देख लेंगे हैं यहां नहीं बनाया हुआ है लेकिन आप जब फोटो देखेंगे तो उसमें देखेंगे जो सबसे नीचे का होल है उसका जो रेंज जाएगा वो सबसे जादा दूर जाएगा जब कि हम लोग जानते हैं प्रेशर नीजे से जैसे हम लोग उपर से नीचे जाते हैं लिक्विड के किसमें तो प्रेशर बढ़ते जाता है जब कि जो टॉप में जो हमार होल है वो सबसे कम दूरी तक उसका जाएगा समाज़ें अब हम लोग क्वेशन नमर्ज सिक्स देखेंगे मैंग दर टू टीनी होल्स दो होल्स बनाते हैं अपोजीट साट में बोटल तो उसका रेंज क्या तो सिंपल बात है कि जब इमर्ज करेगा वाटर गोज आउट दा सेम तो दोनों सेम हाइट पर सेम डेप्ट पर आपका एक्वल आपका इमर्ज करेगा मतलब वाटर का जो रेंज होगा जो दुर जाएगा वाटर उस सेम हाइट पर मतलब कि कम बेश देखेंरे होगा आपका आपका equal distance cover seven is discussed in the brief by the variation in the atmospheric pressure तो क्या होता है हम जानते हैं कि as we go upward atmospheric pressure क्या होता है क्या होता है कि sorry यहाँ increase लिखावा आप लोग यहाँ पर decrease कर दिएगा जैसे जैसे हम लोग उपर जाते altitude में जाते तो हमारे atmospheric pressure क्या होता है डिक्रीज करते जाता है हमें इंक्रीज होगी है टापिंग इसको आप थोड़ा सुधार लो गया